कि पेड़ा क्यार्दी क्लास के अंदर हम रस्वामिकन मित्ती पर आधारिक प्रसंद कर रहे थे जिसमें NCRT का उदारन नंबर कि 1.4 अब हम देख रहे हैं जिसमें पूछा गया है कि कि इतने मोल मेधेन के देहन से 22 ग्राम CO2 बनेगी यह क्योशन को चले तो आज आपको पता है कि CO2 पहले हमको पता है कि अभी बनी थी न एक मोल से कितनी CO2 बन दिया है एक मोल बन देगी नहीं अब मुझे इनको भी लिख सकता हूं मैं लेकर मुझे मतलब है CO2 से और मैथेन से तो इनको क्यों लिखो में फार्गोर मेरी है अब एक मोल CO2 का मतलब कितना CO2 नहारा लगाओ कितना होता है नुगा तो 45 ग्राम CO2 कितने मोल से बनी एक मोल से लेकिन परसंद पूच रहा है 22 ग्राम CO2 कितने मोल मैथेन के देहन से बनेगी क्योंकि 45 ग्राम कितने से बनी क्योंकि 45 ग्राम CO2 उत्पादित होती है कितने से बराबर एक मोल मैथेन से एक मोल मैथेन से इसलिए परसंद क्या पूच रहा है कि बाइस ग्राम CO2 उत्पादित होगी कि चंबली स्किंटू कि यानि कि मोल से बताओ क्लियर वागी नहीं हुआ कि अजिए नहीं है कि लेगें आप एक और प्रसंद था उसमें तो पूदर रहे ना कि एक कॉइंट पांच उदारन लेते यहां कि उदारन नंबर एक कॉइंट पांच देख गिया अचिए अचियाटिका उतारण नमबर एक पॉइंट पांच कह रहा है पचास केजी एंटू गैस और कितना 10 केजी हाइड्रोजन को को NH3 बनाने के लिए के लिए मिस्रित किया गया या जाता है NH3 पादने के लिए स्थीमान अभी करण बताना है ये गन्णा करने है तो सुन लो गेटा आप को क्या दिया पहले तो इस बताओ आमोने कैसे बनता इंसे संहिकन क्या रहती है तू पटाएगा पे नाम पेदा पावन तो बता कि N2 अभी गरियाई समीगण क्या होगी N2 रेस्ट टू क्या बनाते हैं समीगण क्या होगी N2 प्लास H2 इसकल टू अब तुझे पता है समीगण संतुलित है क्या तो संतुलित करने के लिए क्या करोगे अब पढ़के सुनाओ एक मौल नाइडरोजन तीन मौल आइडरोजन से क्या करके दो मौल अमौनिया ता है ए अब नारा एक मौल भूले तो मतलब 28 ग्राम कितने से शे ग्राम से कितना अरे अर्चत कैसे हो गया चौतीस ही तो होगा दो मौल में चौतीस ग्राम भूए एक मौल में अनबार और दो मौल में अब मैं यह ग्राम है अगर यह 28 ग्राम है तो इसको मैं 28 किलो कर दूँ तो यह कितने से क्रिया करेगी और वह कितना बनेगा जब 20ं को किलो कर दिया न मैं जब यह वो फूचना कि श्कॉन में दिये गयी है किल आम ए रस्त्रम ही करने ती सबको किलो कर दिया ना मैं ना क्योंकि हम पो सुचना किस कौन में दिये गई है तो अब यह रस्वमी करनेती द्रब्यमान की रूप में हो गई कि 28 किलो नाइड्रोजन 6 किलो नाइड्रोजन से 34 किलो अमोनिया बनाती है अब आपको दिया क्या है लेकिन दिया है 28 किलो का मतनी इतना है दिया है नाइड्रोजन तो पचास किलो और यह 10 किलो और पूछा क्या है सीमान अब्यगर और में होता है झोकि अमको क्या पथा यह पता है तो अधाईस किलो के लिए च्छे किलो को टोगा है लेकिन हम गों पचास का पता यह है तोडेग लेते हैं और चेक द लेते हैं वह वह उएक चुवक यह याशन किलो हम मैं 28 किलो खर्चोता है तो यह आइडोजन कितना खर्चोता है 6 किलो इसलिए 1 किलो खर्चोने पर यह कितना खर्चोगा 6 बटा 28 और इसलिए आज अमारे पास कितना है 50 किलो है ना तो 50 किलो खर्चोने पर कितना खर्चोगा 6 बटा 28 इंटू 50 कितना होगा, काटो, ये तीन और ये चोदा, और तीन पंजे, पंदरा, एक सो पचास में कितने का बाग, चोदा का बाग देखना है, चोदा एक अब चोदा, भई, दस किलो से तो जादा ही आएगा, और ये तो दस किलो ही है ना, और वो कौने 11 किलो खर्च हो रहा है, तो खर्च हो जाएगा क्या, तो इसका मतलब ये किरिया है, ये पूरा पचास किलो खर्च नहीं हो रहा है, तो कितना खर्च हो रहा है, अब हम इसको तो दस में से दस खर्च कर देते है, तो अब ये पचास किलो में से कितना खर्च हो र लगाते हैं तो आपको पता क्या है लेकिन 6 किलो खर्च होता है तब ये कितना होता है अब इससे लगाओ चूंपी 6 केजी है एच्टू खर्च होता है क्रिया करता है कितने से बोलो 28 किलो से इसलिए कितना क्या कराना है हमारे पास आइडरोजन दिया कितना है 10 किलो तो 10 किलो कितने से क्या करेगा 28 बटा 6 इंटू 10 तो कितने आया चेटी अठारा च्छोंप का 24 फिर चार बच्जे हैगा फिर चालीस हो गया चालीस में कितनी बार जाएगा चालीस किलो ही रच हो रहा है ना पच्छाज में से लगबग च्छारीस पॉइंट कुछ खर्च हो रहा है तो आप तो हो जाने तो क्यूंकि हमारे पास पचाज किलो ही लगबग तो सीमांत अभी कर्म कौन रहा है एच टू क्यूंकि वो दस में सेज और ये कितना सेज बचेगा ये पूचे तो लगबग चार केजी सेज बचे आएगा ऐसे करना है पिता है इसमें कितना पड़ा देर कहीं इससे क्या मतलब आग गया हमारे हो ग ये मावड़ा बना रहा है इसको बंद रहा है इसको बंद रहा है वो एक पूस करना है उक्त क्याश्यन में उक्त प्रसंद में कि एइ एनि अस्थरी की मास्तरावी बतानी है तो तुमको सूचना क्या थी चै की लोग कितना बना रहा था है और ए अमोनीया चै की लोकितना बना रहा था है डेखोना आ देखने से पता लगे गैंगा स Luckily भी चै किलो च्छे केलो, बनाता है, 34, अमोनियां तो 34 ही बनना है, बावरे जो है न ये मैं बेठे हां बिर्माग से, पूरे बिर्माग लगा, 6 केलो बनाता है, कितना हमोनियां, 34 किलो, तो एक किलो कितना बनाएगा, 34, 34 बटा 6 और कितना खर्चोरा है आज आइड्रोजन ये देखो अरे आइड्रोजन कितना खर्चोरा है इस अभी किरिया में तेरे पास कितना आइड्रोजन थे आज कितना आइड्रोजन लेके चलते हम और 10 पूरा ही खर्चोरा है ना तो 10 किलो कितना बनाएगा निकालू अमोनिया तो 34 बटा 6 इंटू 10 तो कितना है 340 बटा 6 छे पंजे और 40 बचा 636 खिर 56.6 किलो बनाएगा तो आज अब हम यह दो क्रेशन हो लेते हैं जो यह किस्ट्रेंट की प्रॉब्लम थी कि पांच मोल ऑक्सीजन की उपस्तिती में सल्फर को जलाने पर सबसे पहले हमको क्या करना होगा आज क्वेशन सबने देख लिया मिटा दू अब अब पहले सल्फर को किस में जला रहे हम लोग तो समीगन क्या बनाएगे सल्फर का सूत्र और ऑक्सीजन का सूत्र और जलाने के बाद क्या बनेगी तो यह समीगन ओभी क्या यह समीगन संतुलित है क्या क्या यह समीगन तूने भी बनाएथी सल्फर प्लस ओटू इसका दू तो इसको पढ़के सुनाओ एक मोल सल्फर एक मोल ऑक्सीजन से एक मोल एसो टू बनाती है एक मोल एसो टू का बाद उसके अनुबार के बनावर तो कितना कितना सल्फर का बतीस और ओक्सीजन का भी यहनि चौसट ग्राम बनती है कितने से एक मोल से तो आंको क्या सुचना बगर लगी गुलो चुमुकी एक मोल बनती है बनाती है कितना कितनी बनानी हमको तो क्या करोगे पांच मोल बनाएगी 24 इंटू 5 बराबर उत्तर आगे होगा कितना सल्साइप्रेशन था अब भी नहीं बैठा S प्लस O2 इस समीकान ही नहीं बनती होगी सुत्र सल्फर काई बता नहीं होगा पहले सुत्र याद बना कुछ मैनब तो करनी बड़ेगी सीटी की तो को इंजेक्शन तो है नहीं कि मैं तेरे इंजेक्शन में तो से लूँ इंजेक्शन में ये विजे लेगा